महिला की योनि में से खून निकलता है जब एक पुरुष और एक महिला संबंध बनाते हैं, और ये सिर्फ पहली बार होता है। और ये इस चीज़ का इंडिकेशन भी है कि हाँ, महिला ने तो अब पहली बार ही किया है। तो अब मार्केट में एक नया स्कैम चला है, ठीक है। उस स्कैम के अंदर क्या है कि कुछ गोलियां हैं जो कि जो महिला अपनी योनि में अगर रख ले तो खून जैसे निकलने लग जाता है। तो ये किन के लिए मददगार है? उनके लिए मददगार है, लड़कियों के लिए जिन्होंने संबंध तो शादी से पहले बना लिया, लेकिन वो डर रही हैं कि कहीं मेरे पुरुष साथी को ये बात पता ना चल जाए शादी के बाद, मतलब कि मेरे हस्बैंड को। तो जो पुरुष हैं जो बुद्धू नहीं बनना चाहते वो इस वीडियो को पूरी तरह देखना, और जो महिलाएं हैं जो इन गोलियों का इस्तेमाल करना चाहती है, जिनको इनकी ज़रूरत है, वो भी इस वीडियो को पूरी देखना और शेयर ज़रूर करना। तो यहाँ पे हम वीडियो स्टार्ट करते हैं उन गोलियों के बारे में, उस दवाई इसी के बारे में, क्या चक्कर है उसका। ओके, तो ये जो दवाई है ये बहुत ईजीली आजकल अवेलेबल है, आप फार्मेसी से भी ले सकते हैं, आप जो ये अमेज़ोन वगैरह ऑनलाइन स्टोर्स होते हैं उनसे भी बहुत इजीली परचेज़ कर सकते हैं। और अगर हम इनके रेट की बात करें तो रेट भी बिल्कुल सौ रुपये की नौ दस गोली आपको आराम से मिल रही हैं, ठीक है। अब बात है कि ये गोली आपको खानी नहीं है, ये गोली आपको अपनी योनि में रखनी है। जब आप वहाँ रखेंगी ना, तो जब एक पुरुष आपके साथ संबंध बनाने के लिए प्रक्रिया शुरू करेगा तो जब वो टच करेगा तो जैसे एक सील टूटती है उसी प्रकार से ही वो टूटेगी। वो प्लास्टिक टाइप ही कुछ है और उसके अंदर से कुछ फ्लूइड निकलेगा जो कि क्या होगा, लाल कलर का होगा। वो खून नहीं होता लेकिन वो खून जैसा दिखेगा ज़रूर। ओके, तो ये इस चीज़ का चक्कर है। तो अब मैं सबसे पहले बात करना चाहूँगी उनके बारे में जो सोचते हैं कि खून निकलना इस बात का प्रूफ है कि महिला ने पहली बार किया है। तो ये जो सोच है ना आपकी, ये एक भ्रम है, ऐसा कुछ है नहीं है, क्योंकि बहुत सारी महिलाएं तो वो जो सो कॉल्ड सील है उसके बिना ही पैदा होती है, लड़कियां मैं बोलूँ तो, तो उनके साथ ऐसा कैसे हो सकता है कि खून निकलेगा। और ये जो गोली बनी है ना, ये इसी सोच के प्रमाण है कि मतलब लोग इस बारे में सोचते हैं और लोग इसको इतनी इम्पोर्टेंस देते हैं। ये जो टॉपिक है ये बिल्कुल इम्पोर्टेंस का है नहीं और ये इस चीज़ को साबित करता ही नहीं है। दूसरी बात, जो महिलाएं अपने पुरुष के आगे सती सावित्री बन के ये चीज़ें दिखा दें कि हाँ भाई हम तो बहुत अच्छे, हमने तो नहीं किया, क्या आपको पता है आपके पुरुष साथी ने कितनी बार किया होगा? क्या आप उसकी गारंटी ले सकते हैं उससे? ये चीज़ें जैसे पुरुष से पूछने पे पता चलती है ना, मतलब वो अपने आप दिल से बताएगा तो बताएगा, नहीं तो नहीं। सेम महिलाओं के साथ होता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे चांसेस, ऐसे रीजंस होते हैं जिनकी वजह से वो जो सील अगर है तो ब्रेक हो जाती है, कई बार किसी के अंदर होती नहीं है, ये कोई एक मतलब पर्टिकुलर एक डेफिनेट चीज़ नहीं मान सकते हम, ठीक है। और चाहे आप मेडिकली देख लो, चाहे आप लीगली देख लो, कैसे भी देख लो, ये चीज़ कभी भी इस बात का सबूत नहीं होती है कि एक महिला ने संबंध बनाया है नहीं। ये चीज़ें वो महिला ही आपको बता सकती है, ओके। तो ये जो भी ये कैप्सूल्स वगैरह का सिनेरियो है उसके बारे में मैं फिर से आ जाती हूँ उस टॉपिक पे आपके साथ। तो जो लोग फिर भी अब भी ये वीडियो सुन ली, अब उनको इस चीज़ के बारे में पता भी चल गया जिनको नहीं पता था, आप सोचेंगे कि हम खरीद ले कुछ नहीं तो सर्च भी करना शुरू कर दिया होगा मेरी वीडियो को आधा काट के। लेकिन ये आगे की वीडियो भी उतनी ही ज़रूरी है जितनी वो बात थी, जितनी उस चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन थी। अब क्यों ज़रूरी है वो? क्योंकि अगर आपने सिर्फ ये अच्छा दिखने के लिए, अच्छा बनने के लिए, या फिर सो कॉल्ड जो भी आपको प्रूफ करना था उसके लिए आपने ये ले ली, लगा ली वहाँ पर, तो आप सोच भी नहीं सकते कितने नुकसान है इसके। और ख़ुद को तो आप नुकसान करेंगी ही, मैं महिलाओं की यहाँ बात कर रही हूँ क्योंकि वो ही अपनी योनि में रखने वाली है, वो अपने आप को तो नुकसान करेंगी, साथ साथ पुरुष को भी नुकसान करेंगी इस चीज़ से, क्योंकि वो केमिकल चीज़ ही तो है। पहली चीज़ तो वो आपकी योनि में इन्फेक्शन कर सकता है, बहुत ज़्यादा सीवियर भी वो इन्फेक्शन हो सकता है। दूसरा, पुरुष को भी ये इन्फेक्शन हो सकता है उसकी वजह से, ओके। आप अपने पार्ट्स को, उसके पार्ट्स को ख़तरे में डाल रही है। उसके साथ साथ जो पेशाब का रास्ता होता है उसके अंदर भी आपको इन्फेक्शन हो सकता है। तो बहुत ज़्यादा मतलब अगर आप सिर्फ प्रूफ करने के लिए ये चीज़ें यूज़ कर रही हैं तो सोचिए आप अंदर उसका इस्तेमाल कर रही हैं। एक बार को ना, मतलब मैं तो अपने पे कुछ वो करती नहीं हूँ, लेकिन फिर भी अगर स्किन पे या आउटर उस पे चीज़ हो ना तो आंखों से दिख जाता है क्या चीज़ें चल रही हैं, लेकिन जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनको तो बिल्कुल छेड़ना भी नहीं चाहिए यार। तुम सोच नहीं सकते वहाँ का कैसा एटमॉस्फेयर है, कैसा मतलब एनवायरनमेंट है उस प्लेस का, और क्या चीज़ें वहाँ के लिए ठीक है क्या नहीं है। तुम कुछ भी केमिकल लेके अपने अंदर डाल रहे हो, तुम ये नहीं सोच रहे कि एक सो कॉल्ड मतलब दूसरों को सेटिस्फाई करने के लिए, खुद को सेटिस्फाई करने के लिए आप अपनी जान तक जोखिम में डाल रहे हो उनको इस्तेमाल करके वहाँ पर। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो जो भी ये खरीदने की इस चीज़ से सोच लिया या कुछ भी सो को जो भी आपके मन में है तो प्लीज़ ये ख़रीदना मत। और पुरुषों को भी मैं ये बता देना चाहती हूँ जिनकी ऐसी मेंटालिटी है कि खून आएगा तो ही मैं मानूंगा या फिर जो भी है, ऐसा कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं है। अगर वो आपके साथ लॉयल है तो वो है, अगर नहीं है तो आप पता नहीं लगा सकते वो चीज़ें। और कोई भी मेडिकल टेस्ट, कोई भी कुछ भी ये इस चीज़ का पता नहीं लगा सकते सिवाय उस इंसान की, जो इंसान है वही आपको सच बता सकता है। तो better to be in a good relationship, better to be uh, loyal with your partner, better to communicate, better to be good with your partner and not to be indulged in these type of things. तो प्लीज़ ये हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट है, इन चीज़ों के अंदर मत घुसिए आप।